हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब एक बार फिर आपका स्वागत है कौन्ट स्टेडी में आज हम करने जा रहे हैं हमारा चेप्टर प्रॉबिल्टी जो की हमारे मैट्स का एक चेप्टर है और उसका आज हम करेंगे पार्ट थी जो की होगा कार्ड्स के कंसेप्ट पे इसमें मैं आपको एक और चीज का कंसेप्ट भी सिखाऊंगा जो की है कॉंबिनेशन पर्मुटेशन कॉंबिनेशन चेप्टर जो है उसका हम कॉंबिनेशन वाला पार्ट ही करेंगे हमारे probability chapter के आज वाले और कल वाले portion में सिरफ combination ही use होगा इसलिए मैं permutation का concept आपको नहीं बताऊंगा शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप हमें हमारे YouTube चैनल पर subscribe कीजिए साथी साथ हम Facebook और Instagram पर भी active हैं जल्दी से हमें हर जगा follow कर लिजिए और किसी भी update को मिस्मत कीजिए जेके SSB class 4 के maths की quantitative aptitude की जितनी भी वीडियोज हैं वो आपको मिलेंगी हमारे playlist section में जाके इस playlist में जिसका नाम है जेके SSB class 4 mathematics तो शुरू करते हैं आज हमारा combination का concept combination का मतलब होता है selection permutation का मतलब होता है arrangement पर फिलाल हमें permutation पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है हम combination का concept भी समझेंगे तो उससे हमारा ये chapter असानी से solve हो जाएगा तो सबसे पहले देख लिजिए combination का formula क्या है n, c, r n होता है कि जितने हमारे पास total चीज़े दी हुई हैं जिसमें से select मैंने आपको बता है combination का मतलब है selection यानि कि हमें एक group दिया होगा उसमें से हमें कुछ select करना होगा तो n होता है वो total number जिसमें से हमें select करना होता है और r होता है वो number जितना हमें select करना होता है for example आपके सामने 10 गाड़ियां घड़ियां उसमें से 2 गाड़ियां आपको select करनी है अपने business के लिए तो n होगा 10 क्योंकि वो total 10 गाड़ियां है और r होगा 2 मतलब उन दस में से आपने दो गाडिया स्लेक्ट करनी है अपने बिजनस को चलाने के लिए ठीक है तो ncr इसका फॉर्मुला क्या होता है n factorial होगा numerator में factorial क्या होता है और उसको कैसे solve करना होता है यह मैं आपको अलड़ी explain कर चुका हूँ अच्छे तरीके से फिर denominator में आते हैं ह यानि कि जैसे मैंने आपको दस गड़ियों की example दी कि 10 गड़िया थी जिन में से आपने दो स्लेक्ट करनी थी अपने बिजनस के लिए तो n factorial यानि कि 10 factorial आएगा हमारा numerator में r factorial यानि कि 2 factorial आएगा हमारा denominator में साथ ही n minus r यानि कि 10 minus 2 factorial भी हमारे denominator में multiply होगा ठीक है एक और example यहाँ पर मैंने लिखी हुई है 4c2 तो n होगा इसमे 4, r होगा इसमे 2 तो numerator में हम क्या लिखेंगे? यह numerator में हम सिर्फ n factorial लिखते हैं तो numerator में आगया 4 factorial सेम denominator में आगया 2 factorial साथ ही 4 minus 2 factorial भी आएगा अब बात करते हैं कि यह combination है क्या? यह किस चीज़ के लिए use हो रहा है? तो मैंने आपको starting में ही अपने first part के lecture में ही बताया था कि probability of event क्या होती है? numerator में आता है number of event denominator में आता है total outcome तो यह जो हम अभी पढ़ रहे हैं कि 4 में से हमने 2 select किये यह number of event ही है अब बढ़ते हैं हमारे एक example ले लेते हैं combination की उससे आपको यह चीज़ समझ आ जाएगी question कहा रहा है कि 10 बंदे और 5 ओरते हैं उन में से हमें 4 लोगों को select करना है इस तरीके से कि 3 आदमी और एक ओरत select हो जाए तो यहनोंने कहा है कि हमें number of events बताओ मैंने आपको कहा था कि यह जो हमने formula apply किया हुए यह number of events के लिए ही है तो question में भी यही पूछा है कि number of events बताओ ठीक है तो हमने solution में लिख लिए 10 बंदे arrow डाल के लिख लिए कि उसमें से होने है 3 select फिर हमने लिखा नीचे 5 ओरतें जिसमें से हमें 1 ओरत को select करना है तो arrow डाल के लिख लिए हमने 1 woman अब 10 में से 3 select करना है तो हमारे पास आगया 10C3 5 में से 1 select करना है तो हमारे पास आगया 5C1 total कितने बंदे select होने थे total होने थे 4 बंदे select जिसमें से 3 ऊपर आप देख सकते हैं कि 3 हो रहा है उपर select एक हो रहा है नीचे select men में से 3 select हो रही है women में से 1 select हो रहा है n आ गया 10 और r आ गया 3 वही formula हम लगाएंगे numerator में n factorial यानि कि 10 factorial आ गया denominator में r factorial यानि कि 3 factorial और उसके साथ multiply होगा n-r यानि कि 10-3 factorial अब हम करेंगे इसको solve हमने 10 factorial को खोलना शुरू किया और लेकर के हम 7 factorial तक क्यों क्यों क्योंकि नीचे हमें denominator में 10-3 factorial दिख रहा है यानि कि नीचे हमारे पास denominator में 7 factorial आ गया है तो हम 7 factorial numerator का और 7 factorial denominator का काट सकते हैं साथ ही हमने 3 factorial को expand किया तो denominator में 3 into 2 जब हमने इस पूरी equation को solve किया तो हमारे पास men select करने के number of events आगे 120 अब सेम चीज हम apply करेंगे women select करने के लिए भी तो सेम चीज apply की expand किया हमारे पास women select करने के number of events आगे 5 अब देखिए 3 select करने के event आया थे 120 एक select करने का event आया है 5 तो हम इस of events complete होंगे 120 है तीन बंदों को select करने के लिए 5 है एक बंदे को select करने के लिए तो हमारे total चार बंदे select हो रहे हैं जब हम इन दोनों events की multiplication करेंगे तो हमारे number of events आगे 600 यह सिरफ number of events निकालने के लिए डिनॉमिनेटर जो होता है वो होता है total outcomes वो अलग चीज है वो आप आगे question करेंगे जब तो आपको पढ़ा चल जाएगा अब कुछ बच्चे जिन्होंने part 2 ध्यान से पढ़ा होगा उनके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि part 2 में जब हमने heads tails वाले question में at most at least यह word use किये थे तो उसमें तो अलग लग parts को एक साथ मिलाने के लिए हम plus का sign लगा रहे थे तो उन बच्चों को मैं यह चीज़ clear कर देना चाता हूँ कि उन questions में क्या करते थे जैसे मैंने कहा दिया आपको कि 4 coins उचाले उसमें से at most 2 head होने चाहिए तो पहले हम 0 head लेते थे फिर 1 head लेते थ फिर 2 head लेते थे क्योंकि 2 head upper limit थी पर आप अगर एक चीज़ दिहान से आपने देखी हो तो जब हम 0 head लेते थे 0 head के साथ जो tail होता था वो multiply ही हो रहा होता था यानि कि 0 head 4 tail जो है वो आपस में multiply ही हो रहे हैं क्योंकि 4 coins थे 0 head आया 4 tails आया ये एक ही event बना जब next event आया कि 1 head आ event आपस में add हो है ठीक है इस question में कहा गया था कि 3 men और 1 woman को select करना यानि कि in all 4 बंदे select करने हैं 3 men को मैंने आपको select करने का एक तरीका दिखाया 1 woman को select करने का एक तरीका दिखाया तो जब तक वो दोनों मिल नहीं जाते यानि कि 3 men और 1 woman मिलके 4 नहीं बनते तब तक हम उन्हे multiply ही करेंगे जब वो 4 हो गए यानि आपका event complete हो गया ठीक है अब मैं आपको एक और example दिखाता हूँ जिससे आपका ये doubt ज़्यादा clear हो जाएगा वो example इनी की form में होगी जो मैंने आपको अभी-भी question कराए तो हमारा question कहा रहा है कि 5 boys और 5 girls है जिनमेंसे हमें 2 boys select करने है और 3 girls को select करने है थो हम इने select करना शुरू करेंगे 2 लड़के select होने है 5 लड़कों में से तो उसके लिए 5C2, similarly 3 लड़कें select करनी है 5 लड़कों में से तो उसके लिए आ गया 5C3 अब देखिए तीन लड़कियां दो लड़के इनके लिए मैंने दो अलग अलग पार्ट्स बनाया है 5C2 और 5C3 पर अभी तक इन दोनों को हमने मिलाया नहीं है क्योंकि दो लड़के select होने हैं तीन लड़के select होनी हैं यानि कि overall पांच लोग select होने हैं जब दो लड़के अलग select हो रहे हैं तीन लड़के अलग select हो रहे हैं इन दोनों को combine करने के लिए हमने multiply का sign यूज किया दो लड़के स्लेक्ट हो रहे हैं पांच में से multiply by तीन लड़के स्लेक्ट हो रहे हैं पांच में से अब ये event हुआ है complete जब तक आपका event complete नहीं होता आप multiply ही use करेंगे जब आपका एक event complete हो गया फिर next event की बात आएगी तो उसमें आप plus लगा सकते हो event 1 plus event 2 पर जब तक आपका एक event complete नहीं हो रहा आप multiply ही use करेंगे बढ़ते हैं हमारे next question पे question तो first part का question वही है कि 5 boys 5 girls हैं दो लड़के स्लेक्ट करने तीन लड़कें स्लेक्ट करनी हैं तो total event वही हैंगे जो मैंने आपको अभी अभी पिछले question में दिखाए अब आगे की line कह रही है and from another group यानि कि अब एक और group introduce हो गया उसमें 3 लड़के हैं 2 लड़कें हैं जिसमें से हमें 1 लड़का स्लेक्ट करना है एक लड़की स्लेक्ट करनी है देखिए अब आपके पास आगे न 2 groups आगे दो group साय यानि कि उनको स्लेक्ट करने के 2 events होंगे तो 2 अलगलग events इसमें plus होंगे पहला event हमने complete किया कि 5 में से 2 लड़के स्लेक्ट किये 5 में से 3 लड़कें स्लेक्ट की तो multiply लगा दिया total 5 लोग स्लेक्ट होगे अब दूसरे event में हम लड़के स्लेक्ट करेंगे तो 3C1, 3 में से एक लड़का select होना है लड़किया select करेंगे तो 2C1, 2 में से एक लड़की select होनी है तोटल दो लोग select होने थे एक होना था लड़का, एक होना था लड़की पर अभी तक हमने अलग-लग इनको किया अभी तक हमने इनको combine नहीं किया इनको combine हम कैसे करेंगे जब हम इनकी multiplication कर देंगे तो हमारे पास case 1 के number of events भी आगे और जो हमारा एक और group add हुआ था तो उसके select करने के number of events भी आगे 3C1 into 2C1 अब हमें अगर total number of events निकालने हैं तो हम case 1 और case 2 दोनों को अपस में add करेंगे तो यही था पूरा concept कि कहां पर multiplication होनी है कहां पर add होना है मैं एक बार फिर से repeat कर देता हूँ एक event को पूरा करने के लिए हमेशा multiplication यूज होगी और दो अलग-अलग events जो की complete हो चुके हैं उनको जब हम sum up करेंगे तो भी हमारे number of events आएंगे जिसमें हम plus का sign यूज करेंगे ठीक है अब आज आते हैं हमारा आज का जो topic जो basically जिसके लिए मैंने आपको इतना कुछ अभी combination के बारे में पढ़ाया वो topic क्या है तो वो topic है हमारा cards का cards जानी पत्ते जो ताश में हम खेलते वगरा है जो भी बच्चे खेलते हैं मैं तो नहीं खेलता तो उसके लेके अब जो खेलते हैं उनको तो हर चीज अच्छे से याद होगी जो नहीं खेलते हैं उनको मैं एक बार detail में बता देता हूँ कि cards में होता क्या क्या है cards में दो color होते हैं एक होता है red एक होता है black ठीक है total cards में पत्ते होते हैं 52 अब देखिए दो colors हैं तो 52 को आप दो हिस्तों में divide कर दीजे यानि कि red color भी 26 होंगे और black color भी 26 होंगे ठीक है total 52 cards है red color के cards होंगे 26 black color के cards होंगे 26 अब आते हैं suits suits होते हैं उसमें 4 यानि कि जो design बना होता है उन पर एक पर hearts एक दिल जैसा बना होता है एक पर diamond जैसा बना होता है और दो पर पत्तों के जैसा बना होता है पत्तों के जैसा एक symbol होता है एक अलग design का पत्ता होता होता है और दूसरा अलग design का पत्ता होता है तो ये चार होते हैं suits, अब अगर आप 52 को 4 से divide कर दो, तो आपको पता चल जाएका कि हर suit में 13 card होंगे, तो मैंने लिखा हुए 13 cards in each deck, जब हम इन cards को combine करके एक group बनाते हैं, तो उसको कहते हैं deck, 13 cards के deck से एक suit बनते हैं, suit यानि design, जो भी 4 हमारे पास suit होते हैं, यानि 4 अलग-अलग design है, जो उनको differentiate करते हैं, ठीक है, अब आजाते हैं कि cards हमारे जो होते हैं, शुरू होते हैं, 2 से 9 तक number ही होते हैं, आपको 1 number का कोई card नहीं देखेगा, 2 से शुरू होके 9 तक counting जाएगी, फिर 9 के बाद आता है jack, यानि कि joker, jack के बाद आती है queen, और queen के बाद आता है king, और सबसे last में सबसे powerful card जिसको कहते हैं, वो होता है A, तो all in all, एक deck में आगे, आपके पास 13 cards, आप इनको count करके देख लिजीए, 13 ही बनेंगे, ठीक है, अब बात करते हैं face card की, फेस card वो होते हैं, जिन पे numbers यहां फिर alphabet नहीं लिखा होता, उन पे किसी ना किसी का चित्र बना होता है, एक किसी की picture बनी होती है, ठीक है, तो आपको बता है कि 3 cards होते हैं, एक पे joker बना होता है, यानि कि jack बना होता है, एक पर Queen बनी होती है और एक पर King बना होता है तो हमारे पास Face Cards आगे 3 Face Cards सिर्फ वही जिन पर کوई न कोई Future बनी होई है अब हमारे पास अगर एक Suits में 3 Face Cards आ रहे हैं तो टोटल कितने Face Cards होंगे हमारे पास होते हैं 4 Suits एक Suits में 3 आ रहे हैं और टोटल अगर आपके पास 12 हैं तो अगर आप इसको दो इस्सों में Divide कर दोगे तो आपके पास Red में आ जाएंगे 6, Black में आ जाएंगे छे जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था 52 हमारे पास Total Cards हैं और हमारे पास 2 ही Colors हैं तो 52 को अगर हम दो हिस्सों में divide कर देंगे तो हमारे पास black cards आजएगे 26 और red cards आजएगे 26 ठीक है अब शुरू करते हैं हमारे questions की series तो पहला question सबसे basic है कि पहला question कहा रहा है कि हमारे पास 52 cards हैं जिन में से हमें 2 cards select करने हैं इसमें कोई king queen नहीं है कोई color नहीं है कोई suit नहीं है उन्होंने सिर्फ सिदह सिदह काया कि 52 cards हैं और दो select करने हैं हमें probability बताओ तो numerator में आएगा number of events number of events कि हमें 2 cards select करने हैं और denominator में आएगा total events इस टो टोटल इबेंट के हमें जितने कार्ड में से दो कार्ड स्लेक्ट करने है यानि कि 52 तो जब इसे हम और शॉट करेंगे हमारा फाइनल आस राजे का 1 बाई 26 अब आ गया वो कोशन जहां पर कॉंबिनेशन का यूज होगा अब देखिए हमें काया है कि find the probability of 4 कार्ड इच each one being from different suit from it अच्छा ठीक है from a deck of 52 कार्ड यानि कि हमें 4 कार्ड स्लेक्ट करने है हर कार्ड अलग सूट का होना चाहिए तो टोटल कार्ड में से हमें सेट करने है यानि 52 कार्ड में से स्लेक्ट करने है अब मुझे बताए कि total number of suits होते कितने हैं अगर आपका answer है 4 तो आप बिल जो चीजें explain की हैं तो हमारे पास 4 suits हैं 4 ही कार्ड स्लेक्ट करने हैं और हर कार्ड different suit से होना चाहिए तो यानि कि हर suit से एक कार्ड स्लेक्ट होगा ठीक है अब आते हैं हम हमारे solution पे तो हमारे solution में आप देख सकते हो कि मैंने 13C1 को 4 बार लिखा है और आप कहोगे कि sir आपन number of cards में से ही select करोगे 4 suits मैंने आपको इसलिए बताए क्योंकि multiplication 4 बार होगी अब देखिए card में से ही card select होगा 4 suit है हर suit में 13 card होते हैं मैंने आपको starting में explain किया यानि हर 13 card के deck में से 1 card select होगा तो 13 में से 1 card select होना है उसके लिए क्या formula user का 13C1 और ये कितनी बार select होगा total हमें 4 card select करने हैं आप देख सकते हैं C के नीचे अभी तक एक ही card select होगा तो जब ये procedure चार बार repeat होगा तब ही जाके event complete होगा तो जब तक event complete ना हो मैंने आपको बताया कि multiply ही होगा यानि कि 13C1 को हम 4 बार आपस में multiply करेंगे ये आ गया number of events यानि कि probability का numerator तो denominator क्या होगा denominator हो होंगे 52 cards में से ही denominator को फरक नहीं पड़ता कि वो queen है king है या किसी deck में से एक है denominator बस यही देखता है कि total 52 cards थे और 4 select होने हैं तो denominator में आगए 52C4 4 cards हैं अलग-लग deck में से हैं हर deck में से एक card select होना है ये चीज़ हम सिरफ numerator के लिए देखेंगे denominator तो सीधा-सीधा आ जाएगा कि 52 में से 4 card select हो रहे हैं अब आप आगे देख सकते हैं कि 13 raise to power 4 लिखा हुआ मैंने ऐसा क्यों किया है क्योंकि हमें पता है जब हम 13C1 को expand करेंगे numerator में तो 13 factorial आएगा denominator में क्या आएगा 1 factorial और 1 factorial के साथ multiply होगा 13-1 factorial ठीक है यानि कि numerator में हमारे पास 13 factorial है denominator में आगे हमारे पास 12 factorial जब आप expand करने लगे तो 13 को आप तब तक की expand करोगी जब तक आपके पास 12 factorial नहीं आ जाता यानि कि 13 into 12 factorial आपका होगा numerator और same 12 factorial आपको denominator में भी दिख रहा होगा तो 12 factorial से 12 factorial कट जाएगा यानि कि 1 13 C 1 के लिए आपका final answer आगया 13 तो यहाँ पर 4 13 C 1 दियो हैं आपके पास आगया 13 raised to power 4 denominator को expand करेंगे same वही तरिका 52 factorial divided by 4 factorial into 52 minus 4 which is 48 factorial जब हम इन सब को expand करोगे तो हमारे पास multiply वगरा करने के बाद final answer आजेगा 2197 divided by 20825 यह हमारा final answer चलते हैं हमारे next question पर चार कार्ड हमें select करने हैं 52 कार्ड में से तो हमारे पास probability of event का denominator तो आगया सिदा सिदा 52 C 4 ठीक है हमें सिरफ numerator पर यानि कि number of events पर काम करना है अब आगे कहा हुआ है कि find the probability of getting all cards from different suits with different number or face on them different number or face यानि कि एक बार अगर आपके पहले deck में से यानि कि 13 cards के पहले deck में से अगर आपके पास 2 का एक card आ गया तो आप बाकी के 3 deck में से भी 2 के cards निकाल दोगे क्यों क्यों क्योंकि इन्होंने का है कि different number होना चाहिए एक तो हर एक card different deck से भी होना चाहिए जैसे पिछले question में था साथ ही साथ उस पर different number भी होना चाहिए पिछले जो question में था उस पर same number हो सकता था तो इसलिए हमने 13C1 ही लिखा 4 बार उस चीज में change आएगा क्या change आएगा यह मैं आपको अब भी solution में दिखाता हूँ अब देखिए for example आपके सामने 4 deck पड़े है उन्होंने का है कि 4 deck में से आपने 1-1 card select करना है और जो card आपके पास आता जाएगा वो आपने remove करता जाना है वो card आप दोबारा select नहीं कर सकते ठीक है तो for example पहला deck आगया आपके पास 13 cards का और suppose कर लीजिए कि उस heart वाले cards के deck में से आपने 1 card निकाला और जब उसको मोड़ा तो आपने देखा कि वो heart की queen है ठीक है तो अब आपको गया करना है आपके पास आगे की 3 decks है उसमें से भी queen के card ढूंड के खुदी निकाल देने है ठीक है तो जब आपने देखा कि पहले वाले 13 cards का deck था उसमें से आपने 1 निकाल लिया तो उसकी probability क्या होगी 13 C 1 क्योंकि 13 में से 1 निकाला जब आपने देखा वो queen का था आपने बाकी 3 decks में से भी queen निकाल दी अब जो आपके पास second deck है उसमें से आपने card निकाल लिया for example king का ठीक है एक तो अलरी उसमें से queen का card निकल चुका था तो number of cards आगे उसमें 12 अब उसमें 13 नहीं बचे अब उसमें आगे 12 ठीक है अब second deck में से 12 के वापजूद आपने एक card निकाल लिया यानि कि 12 C1 आएगी उसके लिए number of events आएँगे उसके लिए 12 C1 जब आपने king निकाला king आपने side पे रख दिया और बाकी जो दो आपके पास deck बची उन में से भी आपने king निकाल दिया क्योंकि आपको different face या फिर different number चाहिए था अब queen निकल गी sub decks में से king निकल गया sub decks में से अब हम third deck की बात करें तो एक queen remove हो चुकी उसमें से पहली एक king remove हो चुके उसमें से पहली तो उसमें अब कितने cards बचे उसमें cards बचे 11 अब 11 card में से आप example ले लो कि आपने card उठाया वो निकला 6 का अब number of events क्या होंगे 11 C1 यानि कि 11 में से एक card उठाना है 6 का card आपने निकाल के side पर रख दिया अब जो आपके पास चोथा deck बचा तीसरे deck में से आपने 6 निकाला ना चोथे deck में अब आपके पास सिर्फ 10 ही cards बचे हैं क्योंकि king, queen और 6 जो हैं वो आपके चोथे deck में से अरड़े निकल चुके हैं ठीक है तो अब 10 में से हमें एक card सेलेक्ट करना है उसके लिए हमारा event क्या होगा 10 C1 जैसा कि मैंने आपके numerator उसका final answer होजगा 13 into 12 into 11 into 10 और 52 C4 को जब आप expand करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा जब आप इस पूरी equation को solve करोगे तो आपके पास final answer आजगा 264 divided by 4156 चलते हमारे next question पे हमारा next question कहा रहा है कि 2 green cards, 4 blue cards और 6 red cards में से हमें 1 green, 2 blue 1 red card select करना है तो हमें probability बताओ ठीक है तो सबसे पहले चीज़ हम green card पे काम करते हैं, हमारे पास 2 green card है उसमें से 1 हमें select करने है तो उसकी probability आगी 2 C1 next 2 blue card select करने है हमारे पास 4 blue card है तो उसके number of events आगे 4 C2 4 C2 next 6 red card है हमें उसमें से 1 select करना है तो उसके number of events आगे 6 C1 अब देखिए total कितने card select करने थे total हमें 1 green करना था 2 blue करना था, 1 red करना था याई in all हमें total 4 जो card हैं वो select करने थे अभी हमने 1 किया green में से 2 किये blue में से 1 किया red में से, अब इन सब को हमें combine करना है तो क्या symbol use होगा, अगर आपका जवाब है कि जो symbol use होगा, वो है multiplication का, तो आपका जवाब बिल्कुल सही है, क्यूं? क्योंकि हमें अपना event complete करना है और हमारा event complete कब होगा, जब हमारे 4 कार्ड select होंगे, अभी तक हमने 1 कार्ड green का अलग से select की है, दो कार्ड blue के अलग से select की है एक कार्ड red का अलग से select की है तो जब हमें इनको combine करेंगे हमारा event तभी complete होगा, जब बीच में multiplication का sign आएगा तो probability of event आगे 2C1 into 4C2 into 6C1, ये था number of events यानि की probability of event का numerator, और total हमारे पास card है 15, जिन में से 4 select करने है, तो वो आगया हमारा 15C4 as denominator इस equation को solve करो और इसका answer जो है, comment section में मुझे post करके बताओ, मुझे देखना है कि आपको combination वाला method है इसको expand करना आता है या नहीं आता, ठीक है अगर आपका answer आ जाता है, तो well and good अगर आपका answer नहीं आता, तो इस equation को अपने page पर लिखो दोबारा वीडियो की starting में जाओ और देखो की combination expand कैसे होता है और फिर इसको expand करो और उसके बाद answer comment section में post करो ठीक है, इसे के साथ हमारा probability का जो part third है जिसमें हमने cards पढ़ा है, वो खतम होता है ये नीचे मैंने bracket में half, इसलिए लिखा है क्योंकि अभी मैंने ये जो card वाला portion है ये आदा ही पढ़ाया है, इसके बाद king, queen, jack, face cards ऐसे ही चीजों के concept भी बीच में add up होंगे, पर अगर वो मैं आपको आज ही पढ़ा देता, तो एक ही दिन में कही सारे concept हो जाते है आपको याद करने के लिए, इसलिए मैंने आज ये concept cover ना करके, next topic पर छोड़ा हुआ है, ठीक है, तो हमारा probability जो है, part 3 यही पर खतम होता है, part 4 में भी हम इसी बाट को continue करेंगे, उसमें हम king, queen, jack की introduction करेंगे, अगर आपको ये वीडियो पसाद आई, तो इससे like कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को subscribe कीजिए, और इससे अपने friends के साथ share कीजिए, thank you,